दोस्तों, अगर हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा ताकि हमको पता चल सके, और इस रेड वाले सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिएगा ताकि आप सब्सक्राइब्ड हो जाएं, और बेल आइकन आएगी उसे भी दबा देना।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हमको नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो एप्लीकेशन है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है। क्यों अमेजिंग होने वाली है उसके लिए वीडियो को आपको एंड तक देखना होगा और ज़रा सा भी स्किप नहीं करना है। स्किप करेंगे तो काफ़ी कुछ मिस कर जाएंगे, इसीलिए वीडियो को एंड तक देखिएगा और जानिएगा क्या है ऐसा खास आज की वीडियो में, जिसकी लिंक मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा ऑलरेडी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। ओके, काम क्या है इस एप्लीकेशन का मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों आपको इस एप्लीकेशन को यूज़ करना है। आप इस एप्लीकेशन की वजह से बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले इसे इंस्टॉल कीजिएगा। जैसा कि मैंने बताया वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। ओके, अब दोस्तों मैं बताता हूँ इस एप्लीकेशन की मदद से आप क्या कर सकते हैं। दोस्तों जैसे कि अगर आपका कोई फ़ोन यूज़ करना चाहता है तो वो आप चाहते हैं कि वो आपका फ़ोन यूज़ नहीं कर पाए और आप उसे फ़ोन आपको उसे देना पड़ेगा, तो आप क्या कर सकते हैं, अपने मोबाइल के टच को डिसेबल कर सकते हैं। कुछ लोगों को इस एप्लीकेशन के बारे में पता होगा, लेकिन कुछ लोगों को इस एप्लीकेशन के बारे में नहीं पता होगा। जिनको पता है बहुत अच्छी बात है, जिनको नहीं पता है मैं आपको बताता हूँ। आज आप इस ऐप की मदद से अपने मोबाइल के टच को बिल्कुल डिसेबल कर सकते हैं। कोई टच करेगा कुछ एफर्ट बिल्कुल कुछ नहीं हो पाएगा। आपको क्या करना है, इस एप्लीकेशन को खोलना है। थोड़ी सी यहाँ पे आपको यहाँ पे इनको परमिशन देनी पड़ेगी। परमिशन देने के बाद यहाँ पे इनेबल टच कंट्रोल का ऑप्शन है, आप जैसे ही क्लिक करेंगे ऊपर यहाँ पे टच कंट्रोल के लिए आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे इस तरीके से ये काम करेगा। तो इस तरीके से आपने ये एप्लीकेशन काम करनी है। मैं एक बार आपको पूरी तरीके से यूज़ करके दिखा देता हूँ। ओके, तो आप जैसे ही यूज़ करेंगे यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा डिसेबल टच का और इनेबल टच का। आप जैसे ही डिसेबल टच कर देंगे, मैं डिसेबल टच कर देता हूँ। अब देखिए मैं अपनी स्क्रीन पर क्लिक कर रहा हूँ, सब कुछ कर रहा हूँ, कुछ नहीं होगा अनटिल अनलेस मैं ऊपर से जाके इसे इनेबल टच को क्लिक करूँगा। ओके दोस्तों, तो इस तरीके से काम करता है। तो इस तरीके से अगर आप यूज़ करेंगे इस एप्लीकेशन को तो ये आपके मोबाइल के डिस्प्ले को पूरी तरीके से ब्लॉक कर देगा, डिसेबल कर देगा। कोई भी इसे टच करना चाहेगा तो उसका यूज़ वो नहीं कर पाएगा। तो इस तरीके से ये एप्लीकेशन काम करती है। और वापस से अगर आपको इसे इनेबल करना है तो इनेबल का ऑप्शन गिवन है, आप यहाँ पे जाके कर सकते हैं इनेबल, और देख सकते हैं मेरी जो स्क्रीन है वापस वर्क करना चालू हो गया है। ओके, तो इस तरीके से इस एप्लीकेशन को आप यूज़ कर सकते हैं। ओके, अमेजिंग एप्लीकेशन है, अच्छी एप्लीकेशन है, काफ़ी यूज़फुल एप्लीकेशन है और यूज़र फ्रेंडली है। बिल्कुल भी आपको दिक्कत नहीं होगी इस एप्लीकेशन को यूज़ करने में। लिंक आपको जैसा कि मैंने बताया वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, वहाँ से जाके आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। ओके, तो वीडियो आपको ज़रा सी पसंद आई तो लाइक ज़रूर करना है, आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी नहीं भूलना है।
बहुत जल्द हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही अमेजिंग tips, tricks और नई नई वीडियोस में नई नई ऐप्स के साथ। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।